ओके, सो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NIFTY के वीकली एनालिसिस के बारे में। डेली एनालिसिस मंडे को क्या हो सकता है, ऊपर नीचे कितना बड़ा मूव आ सकता है, क्या हो सकता है, सभी चीज़ के बारे में हमने ऑलरेडी लास्ट फ्राइडे को जो वीडियो बनाया था उस पर डिस्कस कर लिया है। नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पे क्लिक करके जाके वहाँ पे देख सकते हैं, इससे पहले वाला वीडियो है वो। और इस वीडियो में हम बात करेंगे वीक के बारे में कि इस पूरे वीक में क्या हो सकता है, फ्यूचर आउटलुक क्या है NIFTY के लिए, उस पर हम थोड़ी सी क्लियर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ जिनको हमारे ग्रुप में ज्वाइन होना है, जिनसे खुद से ट्रेड नहीं हो पाता है या इनफैक्ट प्रॉफिटेबल नहीं है, अगर उन्हें हमारे WhatsApp ग्रुप में ज्वाइन होना है तो वो हमारे कोर्स या क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं और WhatsApp ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। WhatsApp का लिंक आपको जो डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ पर क्लिक करके कोर्सेज़ के बारे में और क्लासेस के बारे में डिटेल्स ले सकते हैं। और अगर आप चाहो तो ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, जहाँ पर हम लाइव मार्केट आवर्स के अंदर हमारी आ, कुछ ट्रेडिंग कॉल्स, टिप्स और भी बाकी कुछ हम रिकमेंड करते हैं। लेकिन जो भी कुछ है वो हमसे भी रजिस्टर नहीं है, वो डिस्क्लोजर हम पहले ही बता रहे हैं आपको। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे, पसंद आवे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मंडे के लिए मैंने ऑलरेडी शेयर कर दिया है, नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। अभी के लिए बात करें तो एक और सबसे बड़ा जो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा NIFTY के अंदर, जो इसको आपने टीवी पे भी सुना होगा, सब लोग कह रहे हैं 16,800 का लेवल। डेफिनेटली सी बात है, ये एक लेवल है जहाँ पर NIFTY थोड़ा सा एक रेजिस्टेंस ले रहा है, NIFTY उसे पार नहीं कर पा रहा है, उसे NIFTY को पार करना पड़ेगा अपवर्ड मूवमेंट के लिए। और साथ ही साथ यहीं पर सोलह सत्रह हज़ार के आसपास NIFTY का 200 डे मूविंग एवरेज भी आ रहा है। ये तो आप डेली टाइम फ्रेम देखोगे तो आपको क्लियरली समझ में आएगा कि 16,800 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। क्या ये वीकली टाइम फ्रेम में भी एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है? जी हाँ, वीकली टाइम फ्रेम पे भी एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, लेकिन वीकली टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो ये इतना स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस नहीं है। डेली टाइम फ्रेम पे आपको कैंडल्स काफ़ी क्लियर नजर आएगी, आपको एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दिखेगा यहाँ पर, क्योंकि एक गैप डाउन खोला था तो वो क्लियर दिखता है। वीकली में अगर आप देखोगे तो ये एज सच उतना कोई स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस नहीं है, उसको पार करना NIFTY के लिए ईजी रहेगा, कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। 200 डे मूविंग एवरेज जो है वो थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, ना कि 16,800 का लेवल। मुझे लगता है 16,950 के आसपास जो 200 डे मूविंग एवरेज आ रहा है वो थोड़ा सा एक की लेवल होगा, वो पार करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अभी के लिए अगर हम बात करें तो इस वीक के अंदर NIFTY ने काफ़ी एक अच्छा मोमेंटम दिया था। अगर किसी को याद होगा, इस दिन जिस दिन ये मार्केट ने बॉटम बनाया था, इस दिन ओपन फॉर ऑल मैं यूट्यूब पे लाइव आया था, दो दो वीडियोस मैंने बना के डाले थे, मार्केट आवर्स में मैंने डाले थे 9 बजे 10 बजे के आसपास, एक तो मार्केट खुलने से पहले मंडे को जिस दिन बड़ा फॉल हुआ था, और एक ट्यूसडे के दिन, मंडे के दिन ही शायद जिस दिन वो एनएससी का कुछ प्रॉब्लम हुआ था, उसी दिन मैंने आपके साथ कहा था कि अब मार्केट अपने बॉटम के आसपास है। ओपनली मैंने कहा था कि हंड्रेड परसेंट अपना कैपिटल मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ, जितना भी डिप्स पे मैंने लगाया और जितना भी मेरे पास बचा है मैं उसको पूरा हंड्रेड परसेंट लगा रहा हूँ। किसी ने नहीं लगाया वो भी लगाई है यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कैपिटल पंद्रह हज़ार चार सौ के स्टॉप लॉस के साथ सत्रह हज़ार का मेरा Target होगा। ऑलमोस्ट सोलह हज़ार आठ सौ तक NIFTY होकर आया है। काफ़ी अच्छा आपको मूव एक ही हफ्ते के अंदर NIFTY में दिखने को मिल गया है और इतना अच्छा मूव अगर किसी ने इन कैश नहीं किया होगा तो फिर भाई साहब कुछ कह नहीं सकते। सात परसेंट का मूव अगर आप नीचे से देखोगे तो NIFTY ने एक हफ्ते में सात परसेंट का मूव दिया है। NIFTY के मैं बात कर रहा हूँ, खाली खाली अगर किसी ने NIFTY में, स्टॉक्स में तो और भी दस दस बारह बारह परसेंट के मूव आए हैं, तो वहाँ पर तो और भी आउट परफॉर्मेंस आपको आती हुई देखने को मिली है। तो उधर अगर आपने profit बुक किया है तो वेल एंड गुड, नहीं किया तो अभी भी आपके पास टाइम है, आप profit बुकिंग पे थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं। अब बहुत भाग जाएगा वो ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ एक चीज़ मैंने पहले भी क्लियर कहा था, मैं अभी भी कह रहा हूँ, जो खास करके स्विंग ट्रेड करते हैं, स्विंग ट्रेडिंग का टाइम अब धीरे धीरे जाने वाला है। तो जिनकी भी आदत है स्विंग ट्रेडिंग की, बॉटम दिखा नीचे से पाँच सौ पॉइंट बढ़ा और पाँच सौ पॉइंट बढ़ने के लिए स्विंग ट्रेड कर लोगे, वो काम नहीं करना। अब स्विंग ट्रेडिंग की आदत कम कर दीजिए, अब स्विंग ट्रेडिंग नहीं होगा। Mostly by this month end या अप्रैल आधा महीना उधर तक आपको थोड़े बहुत स्विंग्स मिले तो मिलेंगे। अब मार्केट एक क्लियर डायरेक्शनल मूव के लिए रेडी हो रहा है, ये मेरा व्यू है। गलत जा सकता हूँ, डेफिनेटली मैं गलत जा सकता था, यहाँ पर भी गलत जा सकता था, और कितने बार स्विंग्स भी हमने पकड़े वहाँ पर भी गलत जा सकता था, लेकिन अभी तक मैं गलत गया नहीं हूँ। तो I am very confident on my analysis, not over confident हूँ मैं, but I am very confident on my analysis, क्योंकि वो सही जा रही है, तो उस पर हम फिर शक करना वो पागलपन वाली बात हो जाती है। तो अब मुझे नहीं लगता कि बहुत स्विंग्स आपको मिलेंगे। वीकली टाइम फ्रेम में अगर आप देखें, वीकली टाइम फ्रेम में अगर आप देखें तो एक रेजिस्टेंस वीकली टाइम फ्रेम में निकल के आ रहा है, वो निकल के आ रहा है सोलह हज़ार तीन सौ के आसपास, और इनफैक्ट उसको थोड़ा सा अगर आप बड़ा कर देंगे तो सोलह हज़ार छः सौ के आसपास, सॉरी सत्रह हज़ार छः सौ के आसपास और सत्रह हज़ार तीन सौ के आसपास ये वीकली टाइम, टाइम फ्रेम का रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। नीचे की बाजू सपोर्ट कहाँ है? नीचे की बाजू अभी भी अगर आप सपोर्ट देखोगे ना तो सपोर्ट नज़दीक नहीं है, सपोर्ट अभी भी निकल के आ रहा है सोलह हज़ार के आसपास, सोलह हज़ार, सोलह हज़ार नौ, पंद्रह हज़ार नौ सौ, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह भी एक्ट करना चाहिए। ये लो, जैसे कि मैंने उस दिन कहा था, अगर ये लो सस्टेन हो जाता है, यही कहीं पर NIFTY अपना बॉटम बनाएगा और वो पूरे साल भर के लिए बॉटम होगा। अब ये पूरे साल भर के लिए बॉटम है कि नहीं वो तो नहीं पता, लेकिन हमने एक अच्छा सा वहाँ से ट्रेड पकड़ा है, उस पर डेफिनेटली थोड़ा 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 अभी आप profit बुकिंग भी कर सकते हो, और जितना इन्वेस्टमेंट के लिए रखना है, होल्ड करना है, वो आप इन्वेस्टमेंट के लिए भी होल्ड कर सकते हो।
अभी की अगले अगर हम NEXT WEEK की बात करें ना, तो NIFTY के लिए की रेजिस्टेंस 16,800, 16,900 एक की रेजिस्टेंस है, ये पार करना थोड़ा सा NIFTY के लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन फिर भी वीकली टाइम फ्रेम पर रेजिस्टेंस देखें तो वो 17,600 आ रहा है, उसके पहले कोई रेजिस्टेंस नहीं है NIFTY के अंदर वीकली टाइम फ्रेम में। यानी पूरे वीक में अगर NIFTY ने और थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम पकड़ा, जिसकी मेरे को अंदाज़ा है कि शायद पकड़ सकता है, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको मंडे वाले वीडियो में डिस्कस किया, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, पूरा ध्यान से देखिएगा, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको मंडे वाले वीडियो में डिस्कस किया है। अगर नहीं देखा है आपने तो वो वीडियो जाके देखिए कि मंडे को मेरा व्यू ऊपर साइड का क्यों है, नीचे भी आएगा तो हम ट्रेड लेंगे क्योंकि एक इनसाइड कैंडल बना है, आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस किया है, वो वीडियो नहीं देखा तो जाके देखिए। ऐसा नहीं कि खाली ऊपर जाएगा तो ये ट्रेड लेंगे, नीचे भी आएगा तो हम ट्रेड लेंगे। लेकिन अगर ऊपर जाता है तो यहाँ से सीधा सीधा NIFTY के अंदर ऊपर 400 से 500 पॉइंट की जगह खुलती है NIFTY के अंदर। तो अगर आप यहाँ से 400 से 500 पॉइंट देखोगे तो 17,200, 17,300 जो पहला हमने एक रेजिस्टेंस लेवल आपके साथ मार्क किया 17,200, 17,300, वहाँ तक NIFTY इजीली एक बार के लिए इस वीक के लिए टच कर सकता है अगर 16,800 पार होता है तो। इसको अगर पार नहीं करता, स्विंग बन जाता है, नीचे की बाजू आता है तो नीचे की बाजू फिर वीकली टाइम फ्रेम में आपको एक इनसाइड कैंडल देखने को मिल सकता है। अगर नीचे की बाजू आता है तो फिर आपको एक वीकली टाइम फ्रेम में इनसाइड कैंडल देखने को मिल सकता है। और अगर वीकली टाइम फ्रेम में एक इनसाइड कैंडल मिलेगा वो और भी स्ट्रॉन्ग कैंडल होगा, वो और भी स्ट्रॉन्ग आपको एक मूव दे सकता है। क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर भी आपको एक वीकली के अंदर टाइम फ्रेम के अंदर आपको एक इनसाइड कैंडल मिला था। स्टॉप लॉस यूजुअली हम जो बड़ा कैंडल होता है उसके ऊपर रखते हैं, तो यहाँ पर स्टॉप लॉस रखे कि किसी ने शॉर्ट भी किया होता, इधर भी शॉर्ट किया होता, ये लो कटने के ऊपर, तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा एक मूव आपको आता हुआ देखने को मिला था। यहाँ पर देखिए एक इनसाइड कैंडल बना था, काफ़ी एक अच्छा अपसाइड मूव आता हुआ आपको देखने को मिला। तो अगर इनसाइड कैंडल पूरे वीकली बेसिस के अंदर भी देखने को मिलता है, यानी इस फ्राइडे तक भी NIFTY ये जो वीक का हाई लो है उसको तोड़ता नहीं है, तो फिर एक इनसाइड कैंडल आपको इस वीक देखने को मिल सकता है और वो एक स्ट्रॉन्ग अप मूव यहाँ से दे सकता है। अगर इनसाइड कैंडल, और को भी खास करके ध्यान दीजिएगा, अगर इनसाइड कैंडल इस एरिया में बनता है, ऐसा एक इनसाइड कैंडल बनता है कि नीचे से एक विक है या थोड़ा ऊपर से भी एक विक है, अगर एक ऐसा इनसाइड कैंडल बनता है, मतलब हायर साइड पे एक इनसाइड कैंडल बनता है, तो उसकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होगी कि वो एक ब्रेक करेगा NEXT WEEK और एक आपको एक अच्छा मूव उसके आने वाले वीक के अंदर प्रोवाइड कर सकता है। तो आपको क्लियरली देखना है, सबसे पहले तो आपको देखना है अगर इस वीक का हाई पार होता है, 16,800 अगर निकलता है, हाई पार होता है, जैसे कि मैंने ऑलरेडी मंडे वाले वीडियो में शेयर कर रखा है, 50 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ आप इजीली 200 से 300 पॉइंट मिनिमम के लिए आप ट्रेड लोगे, एक उसको कैरी करोगे, 300 पॉइंट का आपका Target होगा, 17,000, 17,100, 200 का आपका Target होगा, वहाँ पे आप profit बुकिंग करोगे। अगर इस वीक का तो ब्रेक नहीं होना चाहिए। अगर आपको फ्राइडे का लो टूटता हुआ देखने को मिले तो भी 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस के साथ आप एक ट्रेड ले सकते हो। क्यों? क्योंकि एक इनसाइड कैंडल बना है। तो फिर क्या होगा कि वीकली बेसिस पे NIFTY एक बार चाहिए तो वापस 16,000 के आसपास जा सकता है, 16,000 15,900 तक एक बार जा सकता है और वहाँ से वापस एक रिवर्सल लेके घूम फिर के जहाँ पर खुला वही के उसी के आसपास बंद हो जाएगा। एक इनसाइड कैंडल आपको दे देगा वीकली टाइम फ्रेम पे और आने वाले वीक के अंदर एक आपको स्ट्रॉन्ग मूव देखने को मिल सकता है। तो दो प्रोबेबिलिटी है, या तो अपसाइड अपसाइड निकलेगा तो फिर वीक इनसाइड कैंडल नहीं मिलेगा, लेकिन फिर इसी वीक में आपको और 300 से 400 पॉइंट की मूव मिल जाएगी। डाउन साइड के लिए निकलता है तो फिर इसी वीक के अंदर आपको एक इनसाइड कैंडल मिलने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा रहेगी और वो आपको नेक्स्ट वीक के अंदर एक अच्छा मूव देगा। तो मूव तो आपको मिलेगा, ये वीक वॉलेटाइल तो होने वाला है, ये मत समझेगा कि वीक वॉलेटाइल नहीं होने वाला, वीक वॉलेटाइल होगा, डाउन साइड होगा। तो बस ये है कि इस जो गया वीक है उसका हाई लो नहीं ब्रेक होने वाला, उसी के अंदर वो पूरे टाइम कंसोलिडेट कर देगा कहीं ना कहीं। लेकिन अगर अप साइड जाता है तो एक कंटिन्यूस कैंडल बन सकता है, जैसे यहाँ पे तीन वीक तक कंटिन्यूस कैंडल बने थे, वैसे एक और कंटिन्यू कैंडल बन सकता है, 300 से 400 पॉइंट का आपको एक मूव दे सकता है, सो सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार एक सौ, दो सौ तक लेके जा सकता है। ये हुआ व्यू NIFTY के ऊपर। काफ़ी लोग कहते हैं कि sir at least weekly analysis में bank NIFTY के बारे में भी थोड़ा बता दीजिए, क्योंकि मैं डेली में तो नहीं बताता, क्योंकि मैं bank NIFTY में यूजुअली प्रीफर नहीं करता हूँ ज़्यादा ट्रेड करना। तो हम अगर bank NIFTY की बात करें तो NIFTY बैंक की अगर हम बात करें वीकली एनालिसिस के हिसाब से, ये कुछ प्रीवियस लेवल्स मेरे मार्क किए हुए हैं। अभी भी bank NIFTY में स्कोप है जिस पे आज क्लोजिंग किया है, अभी जो इस वीक क्लोजिंग किया है, जिस लेवल के ऊपर क्लोजिंग किया है, ये अपने रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज किया है। 34,000 का एक रेजिस्टेंस है, उसके ऊपर क्लोज किया है, 34,500 के आसपास क्लोज किया है। अभी भी bank NIFTY में एक स्कोप है चलने का। bank NIFTY थोड़ा सा अगर परफॉर्म करे तो इस वीक अगर NIFTY को ऊपर जाना है तो bank NIFTY भी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। bank NIFTY आपको 36,300, 500 तक एक बार लेके जा सकता है, यानी यहाँ से भी करीब करीब आपको पंद्रह सौ दो हज़ार पॉइंट का मूव bank NIFTY में भी क्लियरली दिख रहा है मुझे। अगर परफॉर्मेंस आनी है NIFTY के अंदर अप साइड के लिए सत्रह हज़ार ब्रेक करना है, 200 डे मूविंग एवरेज ब्रेक करना है, 16,800 का रेजिस्टेंस ब्रेक करना है, तो इस हफ्ते bank NIFTY को परफॉर्म करना पड़ेगा। काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड हो रखा है bank NIFTY, तो bank NIFTY और एक थोड़ा सा इस वीक मूव दे सकता है ऊपर की बाजू, और bank NIFTY फिर आपको thirty six thousand, thirty six thousand three hundred तक का एक मूव आपको bank NIFTY की तरफ से देखने को मिल सकता है। और थोड़ा सा अगर कोई कंजर्वेटिव है तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एटलीस्ट 36,000 तक तो मूव आना ही चाहिए, 36,000 तक तो मूव आना ही चाहिए। और thirty six thousand, thirty five thousand five hundred conservative अगर कोई है, मतलब जो रिस्क ज़्यादा नहीं लेना चाहता, तो 35,500 जो इस वीक पहुंचा था ऑलमोस्ट वहाँ तक पहुंचना चाहिए, और थोड़ा खींचा तो 36,000 तक और 36,300 तक भी ये जा सकता है। मूव आना है इस वीक NIFTY के अंदर, अगर 200 डे मूविंग एवरेज टूटना है, उसके ऊपर सस्टेन करना है, सोलह आठ सौ टूटना है, तो उसका पहला साइन bank NIFTY देगा, ये भी मैं क्लियर कर देता हूँ। bank NIFTY में एक अच्छा 1500 से 2000 पॉइंट का इस वीक में मूव आ सकता है। नीचे की बाजू आया तो फिर मुझे नहीं लगता कि लास्ट वीक के लोज ब्रेक होंगे, फिर एक इनसाइड कैंडल बन सकता है और फिर उसके बाद हम देखेंगे कि ऊपर के साइड जाता है कि नीचे की साइड जाता है, फिर वो साइड वो हिसाब से हम ट्रेड करेंगे। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ग्रुप में ज्वाइन नहीं हुए हो तो WhatsApp लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रही है।